पत्रकार व उसकी पत्नी के साथ टोलकर्मियों ने मारपीट कर महिला की अंगुलियों को काटा। चौमू एनएच बावन स्थित टाटियामवास टोल प्लाजा पर तैनात कर्मचारियों की दादागिरी लगातार बढ़ती जा रही है। टाटियामवास टोल प्लाजा का आज एक और मामला सामने आया है, जिसमें टोल प्लाजा पर तैनात कर्मचारियों ने पत्रकार व उसकी पत्नी के साथ मारपीट कर महिला की धारदार हथियार से अंगुलियां काट दी। टोलकर्मियों ने महिला के साथ छेड़छाड़ व अभद्रता भी की। जब पत्रकार ने इसका विरोध किया तो 10 से 15 टोल कर्मी ने उसकी भी धुलाई कर दी। मामले को लेकर मंगलवार देर शाम तक पुलिस ने मात्र एक कर्मचारी को शांति भंग में गिरफ्तार किया गया। थानाधिकारी शर्मा ने बताया कि फिलहाल पुलिस ने मुडिक बसेड़ी धौलपुर निवासी टोलकर्मी अनूप शर्मा को शांति भंग में गिरफ्तार किया है। पुलिस ने धारा 141, 341, 323, 354 के तहत मामला दर्ज किया है।